नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि panret tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, panret tablet को कैसे लेना चाहिए और panret tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि panret tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। panret एक ब्रांड नेम है। panret tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन पैंटोप्राजोल 40 एमजी होता है। panret tablet पेट में उत्पन्न होने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है। panret tablet का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बदहजमी होने पर, खट्टी डकारें आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अल्सर होने पर panret tablet का उपयोग किया जाता है। panret tablet को डॉक्टर एंटीबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वजह से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है, जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अल्सर हो सकती है। इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका डॉक्टर panret tablet को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज़्यादातर एंटीबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटीबायोटिक दवाओं की वजह से ये side effects ना हो, इसलिए आपका डॉक्टर panret tablet को एंटीबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा panret tablet का उपयोग कुछ मेडिकल कंडीशंस जैसे गैस्ट्रिक अल्सर, एसिड रिफ्लक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी panret tablet का उपयोग किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिति है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि panret tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में panret tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में panret tablet की वजह से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द होना, पेट से गैस निकलना, मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर की मांसपेशियों या जोड़ों में दर्द होना, चक्कर आना व दस्त होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा panret tablet की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्ज की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक panret tablet का सेवन करने से यानी कई महीनों या कई सालों तक panret tablet को लेने से शरीर में vitamin C, vitamin B twelve, कैल्शियम, आयरन और मैग्नीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना panret 40 tablet को दो सप्ताह से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार panret 40 tablet को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डियां बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। panret 40 tablet की वजह से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब panret 40 tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से panret 40 tablet को ले रहे हैं तो आपको कैल्शियम और विटामिन डी के सप्लीमेंट्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन डी के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि panret 40 tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर panret 40 एमजी tablet को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। panret 40 tablet को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। panret 40 tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको panret 40 tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए panret 40 tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, लेकिन ज्यादा जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं को panret 40 tablet को लेने की सलाह दे सकता है और स्तनपान करा रही महिलाओं में panret 40 tablet मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है, इसलिए स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए panret 40 tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।